दोस्तों नमस्कार, I S P C S exams YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज है 16 JANUARY 2023 और आज के daily current affairs news analysis में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। ये currentaffairs आपकी UPSC, state PCS, ro aro व अन्य जहां पर भी currentaffairs का प्रॉपर न्यूज एनालिसिस पूछा जाता है उसके लिए बहुत ही उपयोगी क्लास होती है। तो आइए हम क्लास को शुरू करें, लेकिन उसके पहले अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो IAS PCS exams Telegram channel को आप ज्वाइन कर लीजिए और अपना सुझाव, अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख कर जाइएगा। तो इसी के साथ पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारतीय मौसम विभाग के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट दिया गया कि इसकी स्थापना 1875 में हुई थी क्या? दूसरा स्टेटमेंट दिया गया यह पृथ्वी विज्ञान यानी मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अधीन काम करता है क्या? तीसरा स्टेटमेंट है कि इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है क्या? अब तीन स्टेटमेंट हैं और इनमें बताना कौन सा स्टेटमेंट सही है या है, तो इसमें बताना है। अब आप कहेंगे कि सर भारतीय मौसम विभाग अभी आप चर-, इसको क्यों डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो में यह चर्चा में इसलिए आया क्योंकि डॉपलर रेडार सिस्टम को स्थापित किए जाने को लेकर एक बार फिर से सुर्खियों में भारतीय मौसम विभाग है। भ-, मौसम की सटीक भविष्यवाणी करने तथा उसके डेटाज को बिल्कुल शुद्धता के साथ विश्लेषण करने के लिए भारतीय मौसम विभाग के द्वारा भारत के विभिन्न भागों में रेडार सिस्टम को डिप्लॉय किया जाता है, तैनात किया जाता है। तो इसलिए ये एक बार फिर से ये चर्चा पर चर्चा में है, तो आपको भारतीय मौसम विभाग के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आपको इसके बारे में जानना भी चाहिए। तो इसके स्थापना बहुत पहले हो गई थी 1875 में। आप जो ये 1875 डेट याद कीजिए, इसी के दौरान कौन बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज भी 1875 में स्थापित हुआ था और वह केवल भारत का है नहीं बल्कि विश्व एशिया का सबसे पहला स्टॉक एक्सचेंज हुआ करता था। उसी के दौरान ये डेट को रिलेट कर सकते हैं कि भारतीय मौसम विभाग, जिसे इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के नाम से जाना जाता, इसकी स्थापना 1875 में हुई। जी हाँ, ये बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है कि यह पृथ्वी विज्ञान के अधीन कार्य, कार्य करता, ये भी सही है। और यहाँ पर इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर्स नई दिल्ली, ये भी सही है। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा तीनों, इसके पीछे हमने कल की क्लास में याद करिए, inland waterways authority of India को डिस्कस किया था और हमने कहा था कि उसकी स्थापना 1986 में हुई है और वह मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंतर्गत आता है और उसका हेडक्वार्टर्स हमने कहा था नोएडा है। तो वहाँ पर हमने जोर दे के कहा था कि ऐसे क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कराए जा सकते हैं कि नई दिल्ली हेडक्वार्टर्स दे देगा, तो लेकिन भारतीय मौसम विभाग का हेडक्वार्टर्स याद रखिएगा नई दिल्ली है। तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, यानी तीनों स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे? सही हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन फिर मजेदार है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर कुछ यानी आपको पता है कि बौद्ध धर्म और बौद्ध धर्म में यानी तीन पिटक हैं, जिसे सुत्त पिटक कहा जाता, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक। कितने पिटक हैं? तीन पिटक हैं। और तीन पिटक में कौन, एक हो गया सुत्त पिटक हो गया, एक हो गया अभिधम्म पिटक और एक कौन हो गया? विनय पिटक। विनय पिटक ध्यान दीजिएगा, सुत्त से सुत्त से बना लीजिए शिक्षा, तो बौद्ध धर्म में शिक्षा से संबंधित अगर कोई पिटक है तो उसी को सुत्त पिटक कहा जाता है। और ये अभिधम्म पिटक क्या है? अभिधम्म पिटक का मतलब हुआ कि बौद्ध धर्म की जो दार्शनिक बातें हैं, दर्शन है, उसको अभिधम्म पिटक में क्या किया गया? संकलित किया गया है। विनय पिटक की बात करें तो विनय से यहाँ से नियम इसको निकाल लीजिए, यानी बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ नियम कानून है, उन नियम कानून की संहिताओं को ही किस नाम से जाना जाता है? विनय पिटक के नाम से जाना जाता है। अब ये प्रत्येक पिटक पर अलग-अलग क्या किया गया, कई यानी पुस्तकें लिखी गई हैं, तो उन्हीं को क्या कहा गया, इसको कई भागों में बांटा जाता है। तो उन्हीं में से जैसे अंगुत्तर निकाय, जैसे सुत्त पिटक है तो सुत्त पिटक को कितने पांच भागों में फिर उपभागों में बांटा गया, उसी में से अंगुत्तर निकाय है। कौन सा, अब इसमें बताना कौन सा ही सुमेलित नहीं है, ये बताना है। तो ये अंगुत्तर निकाय सुत्त पिटक का हिस्सा है क्या? ध्यान दीजिएगा, 16 महाजनपद का जो नाम आप सुनते हो, इसी 16 महाजनपद, 16 एक क्वेश्चन पूछा जाता, 16 महाजनपद का उल्लेख किस पिटक में किया गया? तो अंगुत्तर निकाय में 16 महाजनपद का उल्लेख किया गया, जो क्या सुत्त पिटक का हिस्सा है क्या? दूसरा आपके सुत्त विभंग, ध्यान दीजिएगा, सुत्त विभंग क्या सुत्त पिटक का हिस्सा है क्या? अगला विभंग, विभंग क्या अभिधम्म पिटक का हिस्सा है क्या? किसका है? अभिधम्म पिटक का हिस्सा है क्या? ये आपसे पूछ रहा है। तो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके, हाँ इसी में देखिएगा, मोबाइल में कुछ कुछ दिक्कत कर जाता है, कोई बात नहीं। आगे देखिए, तो आगे देखिए, अगला विभंग क्या अभिधम्म पिटक का हिस्सा है क्या? यह अभिधम्म पिटक का हिस्सा है क्या? अगला नेत्ति, नेत्ति प्राकरण, ये बौद्ध धर्म की मार्गदर्शिका है क्या? इसी को गाइडेंस ऑफ, यानी क्या कहा जाता है, गाइडेंस ऑफ बुद्धिज्म, यानी बौद्ध दर्शन है, उसकी मार्गदर्शिका के रूप में, जो मार्गदर्शिका है उसी को क्या नेत्ति प्राकरण कहा जाता है क्या? ये आपको बताना, नेत्ति प्राकरण वाला आप देखोगे इस बार क्वेश्चन आया भी था। तो यहाँ पर गलत कौन है? ये बी वाला ऑप्शन गलत है, क्योंकि यहाँ सुत्त लगा मिला, यहाँ भी आपने देखा सुत्त से सुत्त मिला तो सुत्त पिटक लगा देंगे, लेकिन जैसे ही सुत्त पिटक लगाएंगे यहाँ विभंग है, आपका भी आंसर भंग हो जाएगा, यानी गलत आंसर की ओर चले जाएंगे। सुत्त पिटक विभंग पिटक का हिस्सा, यानी जो सुत्त विभंग है ये सुत्त पिटक का हिस्सा नहीं है। अब हम जान लेते हैं, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, हमने यहाँ ट्रिक भी बना दिया। सुत्त पिटक के पांच क्या हैं? पांच यानी उपभाग हैं, और पांच उपभाग हैं, इन्हीं को निकाय के नाम से जाना जाता। तो सुत्त पिटक के कितने निकाय हैं? पांच निकाय हैं। कौन है? तो इसको लिखिए कास। काश एमडी होता तो कितना अच्छा होता। जैसे किसी कंपनी में आप एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर के पद पे हो तो उसको सबके सपना होता है कि मैं भी काश एमडी होता तो कितना अच्छा होता। तो सुत्त पिटक के अगर पूछा जाए कितने निकाय हैं तो ये काश एमडी से याद रखिएगा, कभी भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो सुत्त पिटक के पांच निकाय हैं। के से कौन हो गया? यानी खुंदक निकाय हो गया, ए से अंगुत्तर निकाय हो गया, एस से संयुक्त निकाय हो गया, एम से मध्यम निकाय हो गया और डी से दीर्घ निकाय हो गया। तो ये पांच निकाय किसके हो गए? सुत्त पिटक के। काश एमडी, काश एमडी ये इतना तो याद कर ही रख सक, रख सकते हो। तो ये काश एमडी से आपका क्या याद आया कि कौन कौन से काश एमडी पांच निकाय किसके हैं? सुत्त पिटक के हैं। कौन हो गया? तो हमने कहा के से खुंदक निकाय, ए से अंगुत्तर निकाय, एस से आपका कौन? तो संयुक्त निकाय, एम से मध्यम निकाय और डी से दीर्घ निकाय। ये क्या है? इसके यानी हिस्से हैं। इसी में से हमने अभी जो बताया अंगुत्तर निकाय, ये सुत्त पिटक का हिस्सा है। और जो अंगुत्तर निकाय है, इसी अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपद का उल्लेख किया गया है। अन्य पिटक की बात करें तो हमने विनय पिटक की बात किया था, तो यहाँ था हमने कहा था नियम निकाल लीजिए या बौद्ध धर्म से नियम कानून से संबंधित जो पिटक है उसी को विनय पिटक कहा जाता। और सबसे पहले विनय पिटक को तीन भागों में बांटा जाता है। तो विनय पिटक का कौन? सुत्त विभंग। जो अभी हमने ऊपर सुत्त विभंग में सुत्त पिटक लिखाया था वो सुत्त पिटक का नहीं था, बल्कि वो किसका है? ये विनय पिटक का है। तो सुत्त विभंग खंडक परिवारा, पहले तो ये तीन ये याद करिए। कौन कौन? सुत्त विभंग खंडक परिवारा। कौन कौन हो गए? सुत्त विभंग खंडक परिवारा। तो खंडक परिवारा, तो ऐसे आप ध्यान समझिए, जब अच्छा खासा कोई परिवार आ, अच्छे से आगे बढ़ रहा होता है, चल रहा होता है, तो उसका खंडक करने में यानी आ, बीच में फूट डालने का काम कौन, यानी आसपास के लोगों के द्वारा किया जाता, यानी परिवार को भंग करने का काम किया जाता है। तो ये क्या है? यानी ये आप ऐसे को रिलेट कर सकते हो विनय पिटक का। ये विनय यानी नियम के खिलाफ है, ये नियम के क्या है, खिलाफ है। अगर कोई परिवार अच्छे से आ, आगे आ, अच्छे से आ, चल रहा होता है तो उसको खंडित करने का काम करना, उसको भंग करने का काम करना, ये नियम के खिलाफ है। और यहाँ विनियम नियम कानून से कौन संबंधित है, ये विनय पिटक है। तो ये आपका लॉजिक आप लगाओगे कभी भूलोगे नहीं। तो परिवारा पिटक हो गया, वो सॉरी परिवारा हो गया। परिवारा के बाद फिर हमने क्या कहा, दूसरा खंडित करना तो खंडक हो गया। और तीसरा ये क्या है, यानी ये विभंग, खंडित करोगे तो विभंग होगा, तो इसका क्या हो जाएगा, सुत्त विभंग। तो कितने बन गए, विनय पिटक के तीन बन गए। कौन कौन, परिवारा हो गया, खंडक हो गया, सुत्त विभंग हो गया। तो ये जब भी आए तो अब आपके माइंड में बैठ गया होगा कौन, विनय पिटक। तो विनय जैसे हमने कहा सुत्त पिटक के पांच, कास एमडी होता तो आपका खुंडक पिटक, उसके बाद अंगुत्तर पिटक, उसके बाद कौन हो गया, यानी कास यस से कौन, संयुक्त पिटक, और यम से मध्यम पिटक, और दी से दीर्घ यानी निकाय। तो ये किसके पिटक हैं, सुत्त पिटक के पांच निकाय हैं। उसी प्रकार विनय पिटक की बात का हम हमने किया तो हमने कहा परिवार को खंडित करना, नियम के विभंग करना, नियम के खिलाफ नियम कानून से विनय पिटक संबंधित है। तो ये विनय पिटक का कौन कौन हो जाएगा, परिवारा, खंडक, परिवारा, खंडक, सुत्त विभंग। अब सुत्त विभंग को भी दो और उपभागों में बांटा गया। तो सुत्त से कौन कौन, सुत्त विभंग को यहाँ विभंग विभंग दोनों में है, तो एक महाविभंग हो गया, एक भिक्खुनी विभंग हो गया। तो कौन कौन, सुत्त विभंग को फिर से दो भागों में बांटा गया, एक महाविभंग हो गया, एक भिक्खुनी विभंग हो गया। कौन कौन हो गए, महाविभंग, भिक्खुनी विभंग। और उसके बाद खंडक को फिर दो भागों में बांटा गया, खंडक के भी दो खंड किए गए, कौन कौन, महावग्ग और दूसरा कुल्लावग्ग। तो महावग्ग और कुल्लावग्ग इसको फिर से दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन दो भागों में, महावग्ग और कुल्लावग्ग। तो ये ध्यान रखिएगा। तो विनय पिटक का आपको अब तक याद हो चुका होगा। तो हमने विनय पिटक आए तो नियम के खिलाफ कौन है, जब किसी परिवार जो अच्छा खासा खा पी रहा चल रहा होता है तो उसको खंडित करना, भंग करना नियम के खिलाफ होता। तो ऐसे आप को रिलेट करके निकाल सकते हो परिवारा, और उसके बाद खंडक, और खंडक के बाद फिर कौन, यानी सुत्त विभंग। और सुत्त विभंग को फिर कहा हमने दो भागों में बांटा जाता है, महाविभंग, भिक्खुनी विभंग। महाविभंग, भिक्खुनी विभंग। खंडक को भी दो भागों में खंडित किया गया, महावग और कुल्लावग, महावग और कुल्लावग। ये तो ये आपके हो गए विनय पिटक। विनय पिटक के बाद फिर आता अभिधम्म पिटक। तो आपका काम है अब दो को अच्छे से याद रखिए ये वाला, तो बाकी इसको सात, फिर से सात उपभागों में बांटा गया। तो अभिधम्म पिटक को आप सात उपभागों में याद करना कोई जरूरी नहीं है। पांच किसके याद रखो, सुत्त पिटक के पांच निकाय को याद रखो, काश्यम डी। उसके बाद फिर विनय पिटक को तीन में बांटा गया, परिवारा, खंडक, शुद्ध विभंग। शुद्ध विभंग को हमने कहा फिर से दो भागों में बांटा गया, कौन कौन? शुद्ध विभंग को कौन कौन दो भागों में बांटा गया, तो हमने कहा कौन? महाविभंग, भिक्खुनी विभंग। तो महाविभंग, भिक्खुनी विभंग। उसके बाद खंडक को दो भागों में बांटा गया, यानी दो खंडित किया गया, महावग और कुल्लावग, महावग और कुल्लावग। और उसके बाद फिर हमने कहा अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक को सात उपभागों में बांटा गया, लेकिन सातों याद रखना जरूरी नहीं है, बाकी दो अच्छे से याद रखिए। एक बार देख लेते हैं अभिधम्म पिटक के कौन कौन हो गए, धम्म संगनी, विभंग, धातु कथा, पुग्गल पन्नत, अगला कैहा वट्ठू, कैया वट्ठू, यामक, यमक, यमक के बाद फिर कौन हो गया, पट यानी पट्ठना, पट्ठना। तो ये सात इसमें हैं, ये आप मत याद रखिएगा, लेकिन पीछे के दो बहुत अच्छे से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या पूछ रहा, आईजी ड्रोन के द्वारा भारत के प्रथम फाइव जी सक्षम ड्रोन का नाम क्या है। ध्यान से समझिएगा, यानी फाइव जी एनेबल्ड ड्रोन का नाम क्या किया गया, जिसे किसके द्वारा डेवलप किया गया, आईजी ड्रोन नामक कंपनी के द्वारा इसको विकसित किया गया है। तो दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता, भारत का चूंकि प्रथम फाइव जी सक्षम ड्रोन है और इसे आईजी ड्रोन ने विकसित किया, तो एक तो कंपनी का नाम भी पूछा जा सकता, तो भारत का प्रथम फाइव जी सक्षम ड्रोन को किसने निर्मित किया ये पूछा जाए तो आईजी ड्रोन हो जाएगा। और इसका नाम क्या है, तो इसका नाम क्या है, स्काई हाक ड्रोन। हाक माने चील बाज होता तो वैसे चील होता, तो ईगल हाक उसी टाइप का, तो स्काई हाक ड्रोन इसमें क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा तो स्काई हाक ड्रोन, इसका नाम याद रखिएगा। बाकी किसान ड्रोन, वरियर वारियर ड्रोन, ये सेना के द्वारा जो बंगलुरु में आ, एरो defence हुआ वहाँ पर प्रदर्शन किया गया, डेमोन्स्ट्रेशन किया गया, तो वहाँ वारियर ड्रोन का किया गया था, उसको भी ध्यान रखिएगा। किसान ड्रोन यानी किसानों की आय को आ, बढ़ाने के लिए आ, कीटनाशक हैं, आ, इनका छिड़काव करने के लिए आ, क्या यानी अब उपयोग करने की बात हो रही, तो किसान ड्रोन की बात हो रही है, तो किसान रेल, किसान ड्रोन, ये सब चर्चा पर चर्चा में रहते हैं। अगला है ड्रोनी ड्रोन। ड्रोनी ड्रोन इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ड्रोनी ड्रोन जो ड्रोनी नाम का ड्रोन है, इसको हाँ, भारत के क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी के द्वारा इसका क्या किया गया, उद्घाटन किया गया है, उद्घाटन किया गया। और इसको बनाया किसके द्वारा गया, तो यहाँ पर ये नाम ध्यान ध्यान से देखिएगा किसके द्वारा बनाया गया, तो गरुड़ एरो स्पेस, गरुड़ एरो स्पेस के द्वारा ड्रोनी को विकसित किया गया है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो इसका तमिलनाडु से इसका उद्घाटन महेंद्र सिंह धोनी के द्वारा किया गया है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, स्काई ड्रोन हो जाएगा। यहाँ पर ये गलत आंसर लिख गया, यहाँ ए होगा, ए सही कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। यहाँ पर चार पुस्तकें दी गई है, बताना है कि किस कौन सी पुस्तक का सही सुमेलित नहीं है? Irrfan Khan a life in movies, ये Irrfan Khan a life in movies एक किताब चर्चा में रही, इसको शुभ्रा गुप्ता के द्वारा लिखी गई क्या? On board my years in BCCI, इसको रत्नाकर शेट्टी ने लिखा है क्या? अगला crunch time Narendra Modi's national security crisis, इसको जे जे सिंह ने लिखा क्या? जे जे सिंह ने लिखा है क्या? अगला unfilled unfilled barrels India's oil story, इसको ऋचा मिश्रा ने लिखा है क्या? तो इसमें गलत कौन हो जाएगा? ये वाला जो सी वाला ऑप्शन है ये गलत है। Crunch time Narendra Modi's national security crisis, इसको जे जे सिंह ने, ने नहीं लिखा, बल्कि जे जे सिंह के द्वारा मैकमोहन लाइन वाला जो आपको बताए थे उससे संबंधित पुस्तक इंडिया चाइना के बीच जो मैकमोहन लाइन है उससे संबंधित पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो ये जे जे सिंह के द्वारा लिखी गई, ना कि ये सी ऑप्शन। तो पूछा कौन सही सुमेलित नहीं, तो इसको जो ये पुस्तक आपके सामने crunch time Narendra Modi Modi Narendra Modi's national security crisis से किसने लिखा? तो डॉक्टर श्रीराम चौलिया के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया। तो ये नाम जरूर याद रखिएगा, डॉक्टर श्रीराम चौलिया ने लिखा। किसके द्वारा लिखा गया? डॉक्टर श्रीराम चौलिया के द्वारा लिखा गया। अब पीछे क्वेश्चन जो ये आपका ड्रोनी से है, तो ये भी आप फाइव जी आया है, तो फाइव जी का ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन अलग से यहीं पर बता दे रहे हैं जो विदिशा एमपी का है, ये आकांक्षी जिला है, ये आकांक्षी पहला आकांक्ष जो विदिशा जिला है मध्य प्रदेश का, ये पहला आकांक्षी जिला बन गया, पहला आकांक्षी जिला बना है, पहला आकांक्षी जिला बना है जहां पर फाइव जी टेक्नोलॉजी यानी फाइव जी टेक्नोलॉजी का प्रयोग हो रहा है, फाइव जी नेटवर्क वहां पर उपलब्ध करवा दिया गया। ये विदिशा ध्यान रखिएगा। आकांक्षी जिला कार्यक्रम पूछे तो ये कब 2018 में इसे शुरू किया गया और भारत के 112 जो अति पिछड़े जिले थे वहां पर सामाजिक आर्थिक रूपांतरण करण करने के उद्देश्य से इसे आकांक्षी जिला कार्यक्रम को नीति आयोग के द्वारा, किसके द्वारा लाया गया? तो नीति आयोग यानी नीति आयोग के द्वारा एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम को शुरू किया गया है। सारी चीजें क्लियर हो गई, पुस्तक वाला भी क्लियर हो चुका। अगला क्वेश्चन आइए कि ऑनलाइन गेमिंग के लिए कहां पर भारत का पहला सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को 13 जनवरी 2023 को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई? तो ये कहां? शिलोंग। याद रखिएगा ये कहां स्थापित होगा? शिलोंग। और शिलोंग कहां? मेघालय। मेघालय की राजधानी शिलोंग में इसे स्थापित किए जाने का यानी क्या किया गया, इसका उद्घाटन यानी उद्घाटन किया गया। क्वेश्चन नंबर छह पे आते हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा 15 जनवरी 2023 को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को किन के बीच चलने के लिए हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया? अब आपके सामने चार ऑप्शन हैं, सिकंदराबाद से विशाखापत्तनम, वाराणसी से दिल्ली, कटरा से दिल्ली, मैसूर से सिकंदराबाद। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पहला वाला, सिकंदराबाद से कौन? विशाखापत्तनम। सिकंदराबाद से विशाखापत्तनम को भी रवाना होगा। ये पहली बार, पहली यानी बार हो रहा है कि ये जो वंदे भारत ट्रेन है यह किन्हीं दो स्टेट को कनेक्ट करेगी, इस बात का भी ध्यान रखिए। पहली वंदे भारत पूछे तो वाराणसी से कहाँ, वाराणसी से दिल्ली के बीच चली थी, वाराणसी से दिल्ली के बीच चली थी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न कथनों पर विचार करें। पहला स्टेटमेंट दिया गया, भारत विश्व के स्टील का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक एवं उपभोक्ता है क्या, ये आपका। अगला 13 JANUARY 2023 को स्टील सेक्टर में कॉरपोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी में उत्कृष्टता के लिए, एक्सेलेंसी के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड से Jindal, Jindal steel and power को पुरस्कृत किया गया क्या। तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही है, ध्यान रखिएगा। भारत चाइना के बाद, चाइना चमगादड़ के बाद दूसरा विश्व में सबसे ज़्यादा स्टील का उत्पादन भी करता है और उपभोग भी करता, दोनों बात याद रखिए। और दूसरा यहाँ पर यानी 13 JANUARY 2023 को स्टील सेक्टर में कॉर्पोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी में उत्कृष्टता के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड से किसे, तो ये जिंदल स्टील एंड पावर को पुरस्कृत किया गया। तो यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाएगा सही, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा सी वाला, सही आंसर क्या हो जाएगा सी वाला। अगला, हाल ही में कहाँ पर सोल ऑफ स्टील चैलेंज को शुरू किया गया, कहाँ पर सोल ऑफ स्टील चैलेंज को शुरू किया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा। अब आपको लगेगा जहाँ पर स्टील इस्पात का उत्पादन होता है वहीं पर ये शुरू किया गया होगा। अगर ऐसा आप सोचते तो गलत सोचते। इसका, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, इसे कहाँ शुरू किया गया, उत्तराखंड में शुरू किया गया। और इसमें नंदा देवी, आपको याद करिए उत्तराखंड के नेशनल पार्क पूरे आपको याद करवाए थे, याद है कि नहीं उत्तराखंड वाले, तो ये नंदा देवी, नंदा देवी में ये शुरू किया गया है। आपको कैसे याद करवाए थे, यानी ये आपका बनाए थे उत्तराखंड, और उत्तराखंड में हमने कहा था यहाँ, यहाँ पर कौन है, गोविंद, यानी जी, और गोविंद, गोविंद को बताए थे किसको, यानी गोविंद, और गोविंद को बताए थे कौन देवी, तो ये नंदा देवी को गोविंद, गोविंद किसका, भगवान कृष्ण को बताए थे उनका भी। तो ये देवियों को आसानी से क्या करते हैं, आसानी से अपने कब्जे में किए थे। तो ये आपको बताया था नंदा देवी, ये दूसरा वाला ये नंदा देवी है, गोविंद नेशनल पार्क, फिर नंदा देवी नेशनल पार्क, याद करवा दे रहे हैं जल्दी से, इधर इधर दो। तो हमने कहा था गर्लफ्रेंड, गोपियाँ देवियाँ गोविंद कृष्ण की क्या थी, तो गर्लफ्रेंड थी बहुत सारी, तो ये आज के समय में उनको गर्लफ्रेंड ही कहा जाएगा। तो यहाँ हमने कहा था कौन कौन हो जाएगा, जी से क्या हो जाएगा, बोलो भाई, अगला जी से क्या हो जाएगा, गंगोत्री, अगला जी से गंगोत्री, और ये वैली ऑफ फ्लावर्स, फूलों की घाटी, तो गंगोत्री वैली ऑफ फ्लावर्स, तो दो यहाँ के याद कर लिए, कौन, Govind national park, Nanda Devi national park, ये Gangotri national park, valley of flowers national park. फिर हमने कहा था एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, तो हमने कहा था ये वाला कौन हो जाएगा, Corbett, Jim Corbett national park, ये वाला जो आपके सामने लिख रहा है ये जिम कार्बेट नेशनल पार्क ये हो जाएगा। और यहाँ वाला कौन सा हो जाएगा, राजा जी, कौन सा, राजा जी कौन सा? राजाजी नेशनल पार्क। तो ये छह नेशनल पार्क हैं प्रमुख रूप से उत्तराखंड में जो आपको पता होना चाहिए। तो इसी नंदा देवी में अभी क्या, तो नंदा देवी में ही सोल ऑफ स्टील चैलेंज को शुरू किया गया है। अब आपको क्लियर हो चुका होगा। तो कौन? Govind national park, Nanda Devi national park, Gangotri national park, valley of flowers फूलों की घाटी नेशनल पार्क पूछे, राजा जी नेशनल पार्क पूछे, कार्बेट नेशनल पार्क पूछे, ये सभी कहाँ हैं? तो आप कहेंगे सर ये सभी के सभी उत्तराखंड में स्थित है। और उत्तराखंड के याद रखिए गर्म जल स्रोत पूछा जाए तो पीछे कल की या परसों की क्लास में आपको याद करवाए थे, सहस्त्रधारा गर्म जल स्रोत पूछे यानी सहस्त्रधारा गर्म जल स्रोत, और दूसरा हमने आपको या, आपको याद करवाया था हेमकुंड। तो दोनों गर्म जल स्रोत भी उत्तराखंड में हैं। उत्तराखंड में गर्म जल स्रोतों की बात करें तो कौन सा? सहस्त्रधारा, याद करिए सहस्त्रधारा गर्म जल स्रोत, और दूसरा हमने कहा हेमकुंड, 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 ये दोनों गर्म जल स्रोत पूछा जाए कहाँ स्थित? उत्तराखंड में स्थित। लेकिन अत्रि कुंड पूछे तो अत्रि कुंड को हमने कहा था उरी, कहाँ? उड़ीसा में स्थित है। कहाँ? उड़ीसा में स्थित है। फिर हमने कहा था कि एक हो गया तत्ता पानी, तत्ता पानी हिमाचल प्रदेश में है, तत्ता पानी मणिकरण और तत्ता पानी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। लेकिन दूसरा हमने कहा था कि तप्त पानी पूछे तो उड़ीसा, तो अत्रिकुंड तप्त पानी ये उड़ीसा में स्थित है। फिर हमने कहा था अनहोनी और धुनी पानी, अनहोनी और धुनी पानी पूछे तो अनहोनी और धुनी पानी हमने कहा था मध्य प्रदेश में स्थित है, जो गर्म जल स्रोत हैं। सिक्किम की युमथांग आपको गर्म जल स्रोत के रूप में याद करवाए थे, युम कौन? युमथांग। तो ये सब आपको याद करवाए थे। बाकी आ, आप पश्चिम बंगाल वाला लिख के बताइएगा उसका नाम क्या बताए थे, क्या उसका नाम बकेश्वर बताए थे या कुछ और बताए थे। अगला, संविधान साक्षरता अभियान कहाँ पर शुरू किया गया? चार राज्य आपके सामने हैं, कर्नाटक, केरल, तेलंगाना, गुजरात। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? केरल। और केरल में भी कौन सा जिला? कोल्लम। कोल्लम को अब यहाँ के जो लोग हैं वो संविधान साक्षरता अभियान का मतलब क्या हुआ? संविधान के जो प्रस्तावना है, आए मौलिक कर्तव्य हैं, नागरिकों के जो अधिकार हैं, मौलिक अधिकार हैं, डीपीएसपी है, इसके बारे में लोग जागरूक हों, जाने और उनको पता हो। इसी को सुनिश्चित करने के लिए 100% पूर्ण संविधान साक्षरता को सुनिश्चित करने के लिए कोल्लम को पहला जिला आइडेंटिफाई किया गया है जहां पर ये संविधान साक्षरता अभियान शुरू किया गया है। तो केरल के कहाँ? कोल्लम में ये अभियान शुरू किया गया है। और कोल्लम को क्या ये डिसाइड किया गया कि भारत का पहला पूर्ण रूप से संविधान साक्षर जिला बनाया जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से कथन सही है ये बताना है। तो ये पहला स्टेटमेंट दिया गया, भारत में अंतिम British commander in chief Francis Bucher थे क्या? हाँ जी हाँ, ये बिल्कुल बात सही है, बूचर, ये बूचर थे, गुचर, तो ये बूचर गुचर यही थे। तो भारत के अंतिम British commander in chief Francis Bucher थे। अगला, प्रथम भारतीय commander in chief field marshal K M Cariappa को बनाया गया था। तो यहाँ पर एक और दो दोनों स्टेटमेंट सही हैं। ये अभी इसलिए चर्चा में था क्योंकि, क्योंकि अभी चौदह, जो चौदह जनवरी है, चौदह जनवरी को कौन सा मनाया जाता है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कौन सा दिवस मनाया जाता है, आप इसको लिख के बताइएगा। इसलिए चर्चा में आया तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, यानी फ्रांसिस बूचर ये अंतिम ब्रिटिश कमांडर इन चीफ थे। और दूसरा, पहले कमांडर इन चीफ कौन थे, तो पहले कमांडर इन चीफ, भारतीय कमांडर इन चीफ पूछे के एम करियप्पा साहब थे। तो एक दो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? किसी का कोई डाउट, कोई क्वेश्चन यहाँ तक नहीं होना चाहिए। अगले आगे चले, चलो भाई आगे कंटिन्यू करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत के बाहर, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है, भारत के बाहर जनवरी 2023 में बीआरओ के द्वारा यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किस प्रथम महिला अधिकारी की तैनाती की गई है। और ये भूटान में, आपको बता दें ये कहाँ हुई है, भूटान में। और एक अभियान भारत सरकार का, यानी भारत सरकार क्या बीआरओ का चल रहा है, जिसे प्रोजेक्ट दंतक कहा जाता है, प्रोजेक्ट दंतक। तो ये प्रोजेक्ट दंतक के अंतर्गत इस महिला की तैनाती की गई है। ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका आंसर कल आपको पता चलेगा, प्रोजेक्ट दंतक के अंतर्गत। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कल का तेजी से क्या करते हैं, रिवीजन करते हैं, फिर अन्य बातें हम लोग करेंगे। आइए कल के क्वेश्चन को देखते हैं। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के संदर्भ में बताना था, इसकी स्थापना सत्रह अक्टूबर, सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी को हुई। बिल्कुल बात सही। इसका मुख्यालय नई दिल्ली नहीं, इसका ये गलत हो जाएगा। इसका मुख्यालय हमने कहा नोएडा है। या जल शक्ति मंत्रालय के अधीन काम करता नहीं, या मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग पोत परिवहन के अंतर्गत ये काम करता, तो ये भी गलत, ये भी गलत। तो इसका सही जवाब क्या था, केवल एक सही था। आगे इसके चार सेंटर रीजनल बताए थे, कहाँ कहाँ, कोलकाता, उसके बाद गुवाहाटी दो हो गया, आ, उसके बाद पटना तीन हो गया, कोच्चि केरल ये चार। हाल ही में चर्चा में रहने वाला शब्द नोटम और टाइटल बयालीस का संबंध किससे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अमेरिका। इसका आंसर क्या हो जाएगा, अमेरिका। अगला, वर्ष 2022 में राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम द्वारा सीपीसीबी के द्वारा गुणवत्ता विश्लेषण के अनुसार शीर्ष 10 सबसे प्रदूषित पीएम 2.5 शहरों में कौन शामिल है, तो इसमें कौन, यूपी के तीन शहर पीएम 10 और पीएम 2.5 दोनों में शामिल था, गाजियाबाद, नोएडा और मेरठ। गाजियाबाद, मेर-, नोएडा और मेरठ ये इसमें शामिल हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते, सबसे स्वच्छ पूछा जाए तो श्रीनगर और कोहिमा, श्रीनगर और कोहिमा सबसे स्वच्छ शहर थे। अगला, निम्नलिखित में से कौन युग्म सही सुमेलित नहीं था, ये आपको बताना था। बेलावदर बक बक ब्लैक बक ये कहाँ, गुजरात में था, बिल्कुल। ताल छापर ये यही था गलत, क्योंकि उड़ीसा में ना होकर के ये कहाँ था, तो हमने आपको कल क्या बताया था, ये उड़ीसा में ना होकर के राजस्थान में।
पॉइंट कैलीमर तमिलनाडु में, तंसा वन्यजीव अभ्यारण्य महाराष्ट्र में है। अन्य का तेजी से हम लोग क्या रिवीजन करते हैं तो इसमें ताल छापर राजस्थान में, अबोहर पूछा जाए तो ये पंजाब में है। और उसके बाद ये कौन? दलमा। दलमा कहाँ है? झारखंड में। दलमा झारखंड। असम में तीन याद करिए, कौन? आमचांग, चक्रशिला, नंबोर। कौन कौन हो गए? आमचांग, चक्रशिला, अम्बोर, नंबोर। आमचांग, चक्रशिला और नंबोर ये कहाँ है? असम के तीन हैं। उसके बाद आइए छत्तीसगढ़ के भी तीन है, कौन? भैरमगढ़, फिर उसके बाद भोरमदेव और उसके बाद बादल खोल, ये तीनों छत्तीसगढ़ में हैं। गोवा के बोंडला और मदे, गोवा के बोंडला और मदे ध्यान रखिएगा। इसके बाद गुजरात में आइए तो हमने कहा जंगली गधा, कौन? गुजरात के पांच प्रमुख रूप से आपको ध्यान रखना चाहिए। जंगली गधा हो गया, जम्बू गोधा हो गया, जंगली गधा ये वन्यजीव अभ्यारण्य का नाम है, कोई ये नहीं कि जंगली गधा हो गधा होगा। तो हमने क्या कहा? जंगली गधा, जम्बू गोधा, उसके बाद रतन महल, थोल झील, उसके बाद मिटियाला, ये कहाँ है? गुजरात के। गुजरात के बाद आइए हिमाचल प्रदेश में कौन? बांदली, दरन घाटी, धौलाधर। कौन कौन हो गया? बांदली हो गया, दरन घाटी, धौलाधर हो गया, तलरा हो गया, नारगू, ये हिमाचल प्रदेश में है। हिमाचल प्रदेश के बाद झारखंड के पीछे हमने कहा दलमा, पालकोट, लौलांग। कौन कौन झारखंड में कौन हो गया? लौलांग हो गया, पालकोट हो गया, दलमा। तो कौन? दालमा, लौलांग, पालकोट, ये कहाँ? झारखंड में है। कर्नाटक में है ये ब्रह्मगिरी, पुष्पागिरी। तो ब्रह्मगिरी, पुष्पागिरी, ब्रह्मगिरी, पुष्पागिरी, कावेरी, शरावती, सोमेश्वर, भीमगढ़, ये कहाँ है? कर्नाटक में स्थित है। अब आपको चाची चीची वाला आ गया केरल। केरल का एक इडुक्की आप जानते ही हो, इडुक्की जानते हो, मालाबार दो जानते हो, चाची चीची, चाची चूची। तो ये कौन हो गया? तो ये आपका चिम्मुनी हो गया, चिन्नार। तो ये चिम्मुनी कौन? चिम्मुनी और चिन्नार। चाची आपको बताए थे, इससे याद रखिएगा, चाची या चीची, तो चिम्मोनी और चिन्नार, अरलम। तो कौन कौन केरल के हो गए? तो केरल के वन्यजीव अभ्यारण्य की बात आए तो मालाबार हो गया, अरलम हो गया, इडुक्की हो गया, मालाबार, और उसके बाद कौन हो गया? इडुक्की हो गया, अरलम हो गया, चाची से कौन? चिम्मोनी और चिन्नार, ये पांच कौन केरल के हैं। इसके बाद आइए कौन कौन मध्य प्रदेश के कौन? बोरी हो गया, मध्य प्रदेश का बोरी हो गया, गांधी सागर, ओरछा। तो मध्य प्रदेश का बोरी, गांधी सागर, ओरछा। महाराष्ट्र का आइए तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हो गया, पेन गंगा हो गया, भीमा शंकर हो गया, कोयला हो गया, तुंगरेश्वर हो गया। तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, पेनगंगा, कोयला, भीमा शंकर, तुंगरेश्वर, ये कहाँ, ये कहाँ के हैं? तो महाराष्ट्र के। मिजोरम में आइए तो मिजोरम के भी डंपा हो गया, नेंगपुई हो गया, बागमारा हो गया, पिचर प्लांट हो गया। तो मिजोरम के कौन कौन हो गया? डंपा हो गया, डंपा, नेंगपुई, डंपा, नेंगपुई, बाघमारा, पिचर प्लांट। नागालैंड के फकीम और रंग पहाड़। नागालैंड के कौन हो गया? फकीम और रंग पहाड़। उड़ीसा के आइए तो उड़ीसा में सतकोसिया हो गया, चिल्का, चिल्का में नालाबन, और उसके बाद बेसीपल्ली, तो ये बेसीपल्ली, सतकोसिया, नालाबन, हदगरा, ये कहाँ के हो गए? ये उड़ीसा के हो गए। सिक्किम में आइए तो सिक्किम में कौन हो गए? फेम्बोंग लहो, फेम्बोंग लोहो हो गया, कितम हो गया, मीनम हो गया। तो सिक्किम के कौन? फेम्बोंग लहो, कीतम, मीनम, ये हो गए कहाँ के? ये हो गए सिक्किम के। अब सिक्किम के बाद आगे हमने तमिलनाडु के याद करवाया था, तो ये कौन? पुलीकट हो गया, पॉइंट कलीमर हो गया, कराई बेटी हो गया, पॉइंट यानी कलीमर, कराई बेटी, पुलीकट, और उसके बाद बेदन थंगल हो गया। जम्मू कश्मीर के गुलबर्ग हो गया, गुलमर्ग हो गया, लिम्बर नंदिनी, तो ये कौन हो गया? गुलमर्ग हो गया, लिम्बर हो गया, नंदिनी, ये कहाँ के हो गए? जम्मू कश्मीर के। त्रिपुरा के कौन? हमने कहा त्रि से उठा लीजिए तृष्णा, र से उठा लीजिए रोवा, तो तृष्णा रोवा गुमटी, त्रिसरा, तो तृष्णा रोवा गुमटी कहाँ के? त्रिपुरा के हो गए। फिर हमने कहा था उत्तराखंड के आ जाइए तो अस्कोट वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट, अस्कोट, बिनसर, गोविंद पशु विहार, केदारनाथ, सोना नदी, ये कहाँ के हैं? उत्तराखंड के। प-, पश्चिम बंगाल के कौन? चिंतामरी कार हो गया, हॉलीडे द्वीप हो गया, बल्लोपुर हो गया, लोथियन हो गया, महा आनंद ये हो, ये हो गया। उसके बाद हमने कहा था कौन? अंडमान निकोबार, तो बांस, बंजर, कछुआ, मयूर, चैनल, तो ये कौन? ये वन्य जीव अभ्यारण्य के नाम है। तो ये लक्षद्वीप, लक्ष्य नहीं पूरा करोगे तो पिटाई मम्मी से होती है, तो पिट्टी, तो लक्षद्वीप का पिट्टी, अंडमान निकोबार का फुदम, तो ये कौन? लक्षद्वीप का पिट्टी, अंडमान निकोबार का फुदम, अंडमान निकोबार का कौन हो गया? तो ये बांस हो गया, बंजर हो गया, और कछुआ हो गया, मयूर हो गया, उसके बाद कौन? चैनल। ये वन्य जीव अभ्यारण्य सभी के सभी हमने आपके सामने फिर से रिवाइज करवा दिए। अगला ब्लैक बक के संदर्भ में विचार करना था, ये भारतीय मृग इसे या इंडियन एंटीलोप का के नाम से जाना जाता, बिल्कुल बात सही है। पर्वतीय क्षेत्र नहीं है, घास के मैदान पाया जाता, दो था ये गलत। और तीसरा पंजाब, हरियाणा, लेकिन तेलंगाना नहीं बल्कि आंध्र प्रदेश का था राजकीय पशु, तो ये तीसरा भी गलत था। आयुष्यन की रेड लिस्ट में इसे इंडेंजर्ड रखा गया, ये भी गलत था क्योंकि ये लिस्ट कंसर्न में रखा गया, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ओनली वन। अगला ये लिस्ट कंसर्न और साइट्स की कौन, ये अपेंडिक्स थर्ड में इसे डाला गया। अगला यूएई के द्वारा कॉप 28 के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया? तो यूएई दुबई में इसका आयोजन होगा, सुल्तान अहमद अल जाबिर को नामित किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है ये बताना था। जादूनामा अरविंद मंडलोई के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई, क्या? बिल्कुल बात सही। अस्मिता का संघर्ष ये शशि थरूर की है और अंबेडकर भी शशि थरूर ने लिखा। एन इरा ऑफ डार्कनेस भी अंबेडकर की, वो किसकी है? शशि थरूर की पुस्तक। बर्निंग क्वेश्चन ये कौन? मार्गरेट एटवुड के द्वारा लिखी गई। The ten trillion US dollar dream ये रघुराम राजन की नहीं बल्कि सुभाष चंद्र गर्ग ने लिखा। ये किसके द्वारा? सुभाष चंद्र गर्ग के द्वारा लिखी गई, तो यहाँ पर डी वाला गलत हो जाएगा। हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक कितनी है? तो पचासी। भारत की रैंक क्यू वन क्वार्टर फर्स्ट में भारत की रैंक कितना? पचासी। नंबर एक पे कौन है? जापान। नंबर दो पे सिंगापुर, साउथ कोरिया। नंबर दो पे तो दो संयुक्त रूप से है, कौन नंबर दो पे? यानी कौन हो गया? तो सिंगापुर, साउथ कोरिया।
नंबर तीन पे जर्मनी स्पेन, नंबर तीन पे जर्मनी स्पेन, संयुक्त रूप से जर्मनी स्पेन, और उसके बाद लास्ट कौन है? अफगानिस्तान। 109 देश इसमें शामिल किए गए। अगला क्वेश्चन था कौन सा ही सुमेली नहीं है, गर्म जल स्रोत यहाँ बात हुई तो मरीकरण, मणिकरण ये हिमाचल प्रदेश में है, और पूगा घाटी पूछे तो लद्दाख में, तत्ता पानी ये था गलत क्योंकि तत्ता पानी उड़ीसा में ना होके हिमाचल प्रदेश में ही है, तो हिमाचल प्रदेश के दो हो गए, मणिकरण हो गया, तत्ता पानी हो गया, उसके बाद पूगा घाटी लद्दाख का हो गया, और उसके बाद सिक्किम का युमथांग स्प्रिंग कहाँ सिक्किम का है, ऋषिकुंड, युमथांग स्प्रिंग और ऋषिकुंड दोनों पूछा जाए तो ये दोनों सिक्किम के हैं। अनहोनी पूछा जाए, अनहोनी और धुनी पानी, अनहोनी और धुनी पानी दोनों कहाँ, गर्म जल स्रोत कहाँ के हैं, मध्य प्रदेश के हैं। सहस्त्रधारा कहाँ का, उत्तराखंड, और बक्रेश्वर आपको बताई चुकी है पश्चिम बंगाल, तो ये सब याद रखिएगा। द वर्ल्ड रिपोर्ट 2023 किसके द्वारा प्रकाशित की गई, तो ये न्यूयॉर्क की एक एनजीओ है जिसे ह्यूमन राइट्स वॉच के नाम के नाम से जाना जाता, उसके द्वारा ये प्रकाशित की गई। तो ये था आपका करंट अफेयर जो कल का भी रिवीजन करवाए, आज का भी डिस्कस, डिस्कशन हमने आपके सामने रखा। आपकी वीडियो ये अगर पसंद आई हो तो आप लोग शेयर नहीं करते हो, कम से कम शेयर कर दिया करो, लाइक कर दिया करो। आपको अगर लगता है, लगे या ना लगे, फिलहाल इतना हम आपसे कह सकते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चन इसी से पूछा जाएगा, बाकी आप वीडियो जहां पसंद आए वहां से देखिए, लेकिन क्वेश्चन तो यहीं से आएगा। तो अब आपको यही वीडियो ये समाप्त करते हैं, अगले कल के करंट अफेयर्स में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।